Nana Patekar industry के बेहतरीन एक्टर्स में से एक है। नाना पाटेकर ने फ़िल्म इंडस्ट्री में अपने काम के प्रति सिंसियरनेस को लेकर, अपनी एक्टिंग को लेकर और अपने स्ट्रगल को लेकर सभी से तारीफ़ ही बटोरी है और हर शख्स ने नाना पाटेकर को प्यार दिया। लेकिन नाना पाटेकर की इमेज बनी बनाई जो थी उसकी धज्जियाँ तब उड़ गई जब तनुश्री दत्ता ने नाना पाटेकर के ऊपर गंभीर इल्ज़ाम लगाए, कहा कि गलत तरीके से छूने की कोशिश करी। नाना पाटेकर के सपोर्ट में इंडस्ट्री थी। नाना पाटेकर खुद भी अपना बचाव कर ही रहे थे कि इसी बीच Dimple कपाड़िया, जिनके साथ नाना पाटेकर ने क्रांतिवीर, वेलकम बैक, तुम मिलो तो सही जैसी कई फ़िल्मों में काम किया है। Dimple कपाड़िया ने तुम मिलो तो सही फ़िल्म के दौरान एक इंटरव्यू दिया। इस इंटरव्यू में उन्होंने नाना पाटेकर के बारे में चौंका देने वाला खुलासा किया और इस स्टेटमेंट के बाद लोगों ने तनुश्री दत्ता को सही माना और कहा कि तनुश्री कहीं ना कहीं नाना पाटेकर के लिए सही कह रही है। इनिशियली जब तनुश्री दत्ता ने नाना पाटेकर को लेकर ऐसी बात कही थी तो लोगों ने तनुश्री को गलत बताया था और कहा कि पब्लिसिटी पाने के लिए एक अच्छे खासे एक्टर की इमेज खराब कर रही है। लेकिन Dimple कपाड़िया ने जो कहा उससे ये बात कहीं ना कहीं इंडिकेट हो गई कि नाना पाटेकर की एक डार्क साइड भी है। जी हाँ, Dimple कपाड़िया से एनडीटीवी पर एक इंटरव्यू के दौरान पूछा गया था कि नाना पाटेकर के साथ आपने इतनी फ़िल्मों में काम किया है, कैसे इंसान है वो? तो Dimple कपाड़िया ने पहले तो अपनी बात को कवर किया कि वो नाना पाटेकर के बारे में सच तो बोलेगी लेकिन साथ में तारीफ़ भी करेगी। Dimple कपाड़िया ने कहा कि एज एन एक्टर वो ब्रिलियंट है और अच्छे एक्टर है, इसीलिए उनके सौ खून माफ है, लेकिन पर्सनली वो इंसान एबनॉक्शियस है, यानी कि बेहुदा है। Dimple कपाड़िया से जब पूछा गया कि किस वे में बेहुदा है, अच्छे तौर पर, हेल्दी तौर पर बेहुदा है या बुरे तौर पर बेहुदा है, तब Dimple कपाड़िया ने थोड़ी देर अजीब अजीब आवाज़ें निकाली और फाइनली कहा कि अच्छे में भी और बुरे में भी। Dimple की बात यहीं नहीं रुकी। Dimple कपाड़िया ने कहा कि जहां स्क्रीन पर वो एक शानदार परफॉर्मर है, वहीं कोई नहीं जानता कि नाना पाटेकर की एक डार्क साइड भी है। मैंने उनकी वो साइड देखी है और वो डार्क साइड काफ़ी डरा देने वाली है। Dimple कपाड़िया ने कहा कि नाना पाटेकर की एक खौफनाक इमेज भी है जो मैंने देखी है, लेकिन अक्सर हम अच्छी इमेज के साथ इस तरह की इमेज को किनारे करते चलते हैं। कुछ इस तरीके से Dimple कपाड़िया ने नाना पाटेकर को लेकर यह खुलासा किया था और तब लोगों ने इस पूरे स्टेटमेंट को तनुश्री दत्ता वाले इंसिडेंट से जोड़कर देखा था। इनफैक्ट 2018 में एक बार फिर से जब तनुश्री दत्ता ने मीटू मूवमेंट की शुरुआत की बॉलीवुड इंडस्ट्री में और नाना पाटेकर को एक्सपोज करने की कोशिश की, तब भी Dimple कपाड़िया की ये वीडियो सबसे ज़्यादा चलाई गई, जिसमें उन्होंने नाना पाटेकर को एक बेहुदा, खौफनाक और डार्क साइड वाला इंसान कहा था।